Friends, अब तक आप दुनिया की कई रहस्यमी चीजों के बारे में सुन चुके होंगे और इन में से कुछ जानकारियों ने आपको हिरान भी कर दिया होगा आज आप ऐसे हिरान कर देने वाले एक गाउं के बारे में जानेंगे मेकसिको में से टिल्टे पक गाउं को अंधो का गाउं भी कहा जाता है इस गाउं में करीब सतर जौपडियां है जिन में लगग 300 लोग रहते हैं यह सबी अंधे हैं, इतना छी नहीं, यहा रहनेवाले इंसानों के साह साथ हर जानवर भी अंधा है यह गाउं दुनिया के रहस्य में गाउं में से एक गाउं है इस गाउं में जैपोटक्स जनजाती के लोग रहते हैं यहाँ एक रहस्य है कि टिल्टेपक गाउं में जब भी किसी बच्चे का जन्म होता है तो वो बिल्कुल ठीक होता है लेकिन जन्म के कुछ दिनों बाद उसकी आखों की रोशनी चली जाती है और वो अन्य लोगों की तरह अंधा हो जाता है गाउं मेर रेने वाले लोग अपने अंधेपन की वज़ा एक पेड को मानते हैं गाउं के लोगों का मानना है कि लाउज वेले नामक एक शापित पेड को देखने के बाद यहां इंसानों से लेकर पशु पक्षी सब ही अंधे हो जाते हैं अलाकि वेग्यानिक इस तर्क से बिल्कुल भी सहमत नहीं है और उनका कहना है कि अंधेपन के बीचे का कारण कोई पेड नहीं है बलकि एक खतरनाको जहरीली मक्षी है इस जहरीली मक्षी के काड़ने से लोग धीर धीर अपनी आखों की रोशनी खो देते हैं